आपका स्वागत है जन्पत कानपूर में दिल्ली से गायब हुए बच्चे को कानपूर पुलिस ने किया बरामत यूँ तो अभी तक आपने यूपी पुलिस की कई मानमता की बाते सुनी और देखी होंगी पर आज हमां आपको कानपूर पुलिस के मामनतों की मिसाल पेस करने वाली ख़वर दिखा रहे हैं जिसको देखकर आपको भी लगएगा कि सभी वर्दी धारी एक जैसे नहीं होते हैं उनमें कई पुलिस अधिकारी और टिपाई ऐसे भी हैं जिनके उपर प्रदेश की जनता आज भी विश्वास करती है पूर्वी दिल्ली से एक नाबालिक बच्चे को पड़ोस में रहने वाले दो युवकों ने अगवा कर लिया था और उसे लेकर जाकर घर से कहीं दूर छोड़ाये बच्चा गोमते गमाते कानपूर तक पहुँच गया बच्चे के परिजनों ने बच्चे को काफी खोजविन की पर उका ही नहीं मिला जिसकी सूचना परिजनों ने दिल्ली थाने में दी ओही बच्चा किसी तरह कानपूर पहुँच गया और कल्यानपूर थाने की युनिवरिस्टी चौकी सुसिल तिरपाठी को मिला बच्चा एक दुकान के पास मायूस बैटा था जिसकी पूस्तास में पता चला बच्चा पूर्वी डिली का रहने वाला है चोकि इंचा सुचिल तिरपाटी ने परीजनों को फोन कर कानपूर बुलाया और बच्चे को परीजनों के सुप्अर्ट कर दिया बच्चे को देखकर मा की खुशी कठीकाना नहीं रहा, बच्चे की मा सुमन ने बताया कि उसका बेटा अरुण 9 तारिक को अचानक गायब हो गया था, जिसकी सूचना थाने में की गई थी, वहीं कल कानपूर, कल्यानपूर पुलिस ने जानकारी दे कर बूलाया कि आपका ब अरिवार काफी गरीब है, जिसके पास दिली वापर जाने के पैसे नहीं थे, मानाता की मिसाल पेज करते हुए यूनिवस्टी चोके इंचार्ज ने सुसील तिरपाठी अपनी जेब, पेड़ित बच्चे को परिजनों को 500 रुपए दिया और खाना खिलाया, जनपत कानप उसे राजिंद कुमार के रिपोर्ट यह रुपए लड़का कोन है यह हमारा लड़का अरुन यह कब गया था यह नो यह नौ तारिक में हुआ था मंगल कुछ है शाड़े पांच भी यह सब पांच भी निकला अचा कई से कहां से आया कुछ पताया इस ने इसने पूछ नहीं बता यह बताया के दो लड़के हमे बात पता नहीं, ये जब इसके हो साया, तो ये बता रहाए को होटल में मिला मैं, तो पीछे के गेट से मैं निकल के भागी आया, तो कहांपूर, कल्यानपूर पुलिस ने आपको दिया बच्छा आपका, कल्यानपूर पुलिस ने बच्छा दिया, कल अमारे पास फून गया अब किराया भी नहीं था, किराया भी दिया गया चौकी इंचा साब ने, हम पर किराया भी नहीं था, तो चौकी में हमें किराया दिया गया है, आधी सुर्प्या,